नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों को, मैं कपिल चाहर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार TOPTAK पर, जहां हम सभी लोग आपको TOPTAK पढ़ाएंगे और TOPTAK पहुंचाएंगे। वीडियो की इस श्रृंखला में आज हम बात करने वाले हैं प्रमुख ऐतिहासिक स्थलों की, जहां से आपका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। ये आपको कोई ना कोई स्थल या स्थान वहां पर दे देगा और आपसे पूछ लेगा कि यह स्थान किस जगह पर स्थित है। तो फटाफट से यहां पर देखते हैं कि पहला प्रश्न आपका है सालार जंग संग्रहालय इनमें से किस स्थान पर स्थित है। पटना ऑप्शन में लखनऊ दे रखा है, हैदराबाद दे रखा है, नई दिल्ली दे रखा है। तो आपको आंसर याद रखना है इसका हैदराबाद। हैदराबाद में आपके सालार जंग संग्रहालय स्थित है। इसके अलावा दूसरा प्रश्न देखिएगा, जलियांवाला बाग कहां स्थित है। जलियांवाला बाग भैया आप लोगों ने सुना होगा, इतिहास में काफी फेमस ये आपके जगह रही है। जलियांवाला बाग कांड जो हुआ था वो 1919 में हुआ था। आपसे पूछ रहा है ये कहां पर स्थित है, तो आपको याद रखना है ये अमृतसर में स्थित है। कहां पर? अमृतसर में स्थित है आपका जलियांवाला बाग। इसके अलावा gateway of India, gateway of India की अगर हम बात करें तो आपसे पूछ रहा है कहां पर स्थित है, तो आपको याद रखना है ये मुंबई में स्थित है। कहां पर? गेटवे ऑफ इंडिया जो है ये कहां पर स्थित है? ये मुंबई में स्थित है। इसके अलावा विश्वविद्या विश्वविख्यात रॉक गार्डन, ठीक है, रॉक गार्डन इनमें से किस स्थान पर स्थित है? रॉक गार्डन की अगर हम बात करें तो चंडीगढ़, चंडीगढ़ का रॉक गार्डन जो है ये काफी फेमस आपके गार्डन है और भैया एग्जाम में कई बार आपके यहां पर पूछा भी जा चुका है। इसके अलावा शेरशाह का मकबरा पूछ रहा है। शेरशाह सूरी के मकबरे की अगर हम बात करें तो ये मकबरा आपका सासाराम बिहार में स्थित है। कहां पर? सासाराम बिहार में आपके शेरशाह का मकबरा स्थित है। इसके अलावा इसके अलावा एफिल टावर आपसे पूछ रहा है। एफिल टावर की अगर हम बात करें तो ये कहां पर स्थित है, तो आपको याद रखना है पेरिस, ठीक है। एफिल टावर जो है वो किस जगह पर स्थित है आपको याद रखना है, तो स्थान का नाम क्या है? पेरिस में। इसके अलावा बोरोबुदूर का बौद्ध स्तूप, ठीक है, बोरोबुदूर का बौद्ध स्तूप की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको कई सारे ऑप्शन दे रखे हैं, जावा दे रखा है, सुमात्रा दे रखा है, जापान दे रखा है, नेपाल दे रखा है। आपको याद रखना है कि इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर, इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर बोरोबुदूर का प्रसिद्ध मंदिर जो है वो इस आपका स्थित है। इसके अलावा कंबोडिया स्थित अंकोर वाट का मंदिर, ठीक है, कंबोडिया में स्थित है क्या? अंकोर वाट का मंदिर। ये किस देवता को समर्पित है, तो आपको याद रखना है विष्णु, ठीक है, विष्णु देवता के लिए समर्पित है आपके अंकोर वाट का मंदिर जो आपके कंबोडिया में स्थित है। इसके अलावा एलएससी पैलेस की अगर हम बात करें तो एलएससी पैलेस को आपको याद रखना है। एलएससी पैलेस कहां पर स्थित है? यह आपका फ्रांस देश में स्थित है। कहां पर? फ्रांस देश में आपका एलएससी पैलेस स्थित है। पशुपतिनाथ के मंदिर की बात करें, पशुपतिनाथ का मंदिर भाई आपको याद रखना है काठमांडू नेपाल। कहां पर? काठमांडू नेपाल जो है वहां पर पशुपतिनाथ मंदिर स्थित है। इसके अलावा लीनिंग टावर ऑफ पीसा।
ठीक है, जिसे आप पीसा की मीनार के नाम से भी जानते हैं, ये आपका कहां स्थित है? आपको याद रखना है इटली में। इटली में स्थित है आपका पीसा की मीनार, जिसको लीनिंग टावर ऑफ पीसा भी कहा जाता है। झुकी हुई लाट के लिए प्रसिद्ध पीसा कहां स्थित है? देखिए वही क्वेश्चन है, बस लैंग्वेज को थोड़ा सा चेंज किया है। आपको अभी भी बताया है कहां पर है, इटली में आपके स्थित है। जेरूसलम, जेरूसलम किन लोगों का तीर्थ स्थान है? आपको एक चीज याद रखना है, जेरूसलम की अगर हम बात करें तो जेरूसलम जो है वो ईसाइयों, यहूदियों और मुस्लिमों, ये तीनों के लिए ये आपके एक पवित्र स्थान माना जाता है, तीर्थ स्थल के रूप में इसे मानते हैं। तो ये तीनों में ही आपके याद रखना है, ये तीनों के लिए ही जेरूसलम जगह जो है ये एक तीर्थ स्थान के रूप में है। लैंसडाउन, लैंसडाउन नामक पर्वतीय नगर ये किस राज्य में स्थित है? तो आपको याद रखना है उत्तराखंड राज्य। लैंसडाउन नामक ये जो पर्वतीय नगर है ये आपका कहां पर है? उत्तराखंड राज्य में है। इसके अलावा देखिएगा शालीमार बाग और निशात बाग, ठीक है, शालीमार बाग और निशात बाग, इन दोनों के बारे में आपसे पूछ रहा है कि ये दोनों स्थान, दोनों पार्क जो हैं ये कहां पर स्थित हैं? तो आपको याद रखना है ये श्रीनगर में स्थित है, शालीमार बाग और निशात बाग। इसके अलावा देखिएगा विवेकानंद रॉक मेमोरियल, ठीक है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल की अगर हम बात करें तो ये आपको याद रखना है कहां पर स्थित है, ये आपके कन्याकुमारी में स्थित है। कहां? कन्याकुमारी में आपके विवेकानंद रॉक मेमोरियल स्थित है। प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम की बात करें, प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम की अगर हम बात करें तो ये आपको याद रखना है ये मुंबई में स्थित है। कहां पर? मुंबई में आपके प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम स्थित है। इसके अलावा गोलकुंडा के किले की बात करें तो गोलकुंडा का किला आपसे पूछा कि गोलकुंडा का किला इनमें से किस स्थान पर स्थित है, तो आपको याद रखना है हैदराबाद। क्या? हैदराबाद में आपके गोलकुंडा का किला स्थित है। गोलघर, ठीक है, गोलघर इनमें से किस स्थान पर है, तो गोलघर के बारे में आपको याद रखना है ये पटना में स्थित है। इसके अलावा वृंदावन गार्डन की बात करें, भाई नाम से धोखा मत खाइएगा, नाम से धोखा मत खाइएगा, आपसे कह रहा है वृंदावन गार्डन इनमें से किस स्थान पर स्थित है, तो आपको याद रखना है ये मैसूर में स्थित है। कहां पर है? मैसूर में स्थित है आपके वृंदावन गार्डन। इसके अलावा जेरूसलम किन लोगों का तीर्थ स्थान, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैंने आपको बता ही दिया था। ईसाई, यहूदी और मुस्लिम ये तीनों के लिए तीर्थ स्थान जो है तीर्थ स्थान के रूप में जाना जाता है। यहां पर कुछ आपको जगह दे रखी है, उनको आपस में बताना है कि इनमें से कौन सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो बोरोबुदूर मंदिर इंडोनेशिया, बिल्कुल सही बात। अंकोर वाट कंबोडिया, बिल्कुल सही है। मीनाक्षी मंदिर भारत में है। भैया इस तरीके का याद रखिएगा, दांत का मंदिर ये आपका यहां पर मिसमैच है, गलत है, आपको याद रखना है ऐसा कोई मंदिर नहीं है। बोरोबुदूर का मंदिर कहां पर है? इंडोनेशिया में। अंकोर वाट कंबोडिया में, मीनाक्षी मंदिर भारत में स्थित है। इसके अलावा लंकाशायर, ठीक है, लंकाशायर नामक जगह कहां पर स्थित है? तो लंकाशायर आपको याद रखना है ये आपका ब्रिटेन में स्थित है। कहां पर है? ब्रिटेन में स्थित है आपके लंकाशायर। ग्रेट बैरियर रीफ की अगर हम बात करें तो ग्रेट बैरियर रीफ आपको याद रखना है ये मूंगे से बनी हुई चट्टानें होती हैं।
आपको याद रखना है, इनको प्रवाल भित्ति कहा जाता है, कोरल रीफ कहा जाता है। बेसिकली प्रवाल जो होता है, ये प्रवाल आपका एक समुद्री जीव होता है और समुद्री जीव जो है उसका नाम होता है पोलिप। क्या नाम होता है? पोलिप। तो ग्रेट बैरियर रीफ ये काफी फेमस है, जैव विविधता के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखने वाली है। और ये कहां पर स्थित है? तो आपको याद रखना है ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहां पर? ऑस्ट्रेलिया में है आपकी great barrier reef. Red square की बात करें तो रेड स्क्वायर इनमें से किस स्थान पर स्थित है ये आपको बताना है। तो आपको याद रखना है मास्को, ठीक है, रूस में आपके मास्को जगह है, मास्को में आपके रेड स्क्वायर ये आपका स्थित है। इसके अलावा पंजशीर घाटी की बात करें, ठीक है, पंजशीर घाटी की बात करें तो ये आपका अफगानिस्तान में स्थित है। इसके अलावा माथेरान नामक हिल स्टेशन, ठीक है, माथेरान नामक हिल स्टेशन ये आपको बताना है इनमें से किस स्थान पर है। तो माथेरान भैया देखिएगा काफी ज्यादा फेमस है, आपके हिल स्टेशन है, पर्वतीय नगर है, काफी ज्यादा आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। महाराष्ट्र में स्थित है। कहां पर? महाराष्ट्र में है आपके माथेरान। इसके अलावा हम्पी के खंडर किस राज्य में है? कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, याद रखिएगा कर्नाटक में स्थित है। इसके अलावा दक्षिण भारत का पर्वतीय शहर का ऊट, ऊटक मंडलम या ऊटी कहां पर स्थित है? ठीक है, ये भी आपके कई एग्जाम में भैया रिपीट हो चुका है, याद रखिएगा। ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। कहां पर? तमिलनाडु राज्य में स्थित है। यहां पर आपको युग्म दे रखे हैं, इनमें बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। ठीक है, साइकन रेल सुरंग जापान, पेट्रोनस टावर चीन, अपाल, अप्पालेचियन पथ संयुक्त राज्य अमेरिका, रोगन बांध तजाकिस्तान। इनमें से बताना है आपको इनमें से गलत कौन सा है। तो आपको यहां पर याद रखना है कि पेट्रोनस टावर जो है, ये पेट्रोनस टावर ये आपके कहां पर स्थित है? तो ये कुआलालंपुर में स्थित है। कहां पर है? ये कुआलालंपुर में स्थित है आपके, ये चीज याद रखिएगा। तो मिसमैच यहां पर हो जाएगा आपका इकतीस का बी। अगला क्वेश्चन है आपके लिए गुरुद्वारा पंजा साहिब, ठीक है, पंजा साहिब गुरुद्वारा ये आपके किस पड़ोसी देश में है? तो आपको याद रखना है पाकिस्तान, ठीक है, पाकिस्तान में आपके पंजा साहिब गुरुद्वारा स्थित है। इसके अलावा इंडोनेशिया में उस मंदिर का क्या नाम है जहां रामायण और महाभारत के चित्र बनाए गए हैं? तो इंडोनेशिया का भैया प्रसिद्ध मंदिर जिसकी बात आप अभी अभी करके आए थे, आपको याद रखना है बोरोबुदूर मंदिर, ठीक है, बोरोबुदूर मंदिर में ही आपके रामायण और महाभारत के चित्र भी देखने को मिलते हैं। प्रसिद्ध छोटा इमामबाड़ा, छोटा इमामबाड़ा कहां पर स्थित है? तो लखनऊ, है ना, आपको याद रखना है लखनऊ जो है, लखनऊ में आपके क्या स्थित है? छोटा इमामबाड़ा। हाथी गुम्फा, ठीक है, हाथी गुम्फा किस राज्य में स्थित है भाई? हाथी गुम्फा में आपको पता है कि यहां पर आपके चित्रकला जो है, ठीक है, यहां पर आपको कई सारे चित्रकला के साक्ष्य यहां पर प्राप्त हैं। तो आपको यहां पर याद रखना है।
चलिए आगे की तरफ देखिएगा तो पैंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर, हाथी गुम्फा किस राज्य में स्थित है? हाथी गुम्फा अभिलेख आपको याद होगा, हाथी गुम्फा अभिलेख ये आपके इतिहास में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। यहां से आपको पूछ लेगा कि हाथी गुम्फा ये वास्तव में है किस स्थान पर, तो यहां पर आपको याद रखना है ये आपका उड़ीसा राज्य में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा एतमादुद्दौला के मकबरे की बात करें तो ये आपके आगरा में स्थित है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन देखिएगा, जहांगीर का मकबरा, जहांगीर के मकबरे की अगर हम बात करें तो ये कहां पर है? आपके लाहौर में स्थित है। कहां पर? लाहौर में आपके जहांगीर का मकबरा स्थित है। मरीना बीच इनमें से किस स्थान पर है? चेन्नई में भैया बहुत फेमस है आपके मरीना बीच, ठीक है। इसके अलावा मुसम्मन बुर्ज, मुसम्मन बुर्ज ये कहां पर है? ये आपके आगरा में ही स्थित है, आगरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। बाघ की गुफाएं आपसे पूछी जा रही हैं, बाघ की गुफाएं इनमें से किस स्थान पर स्थित हैं? तो आपको याद रखना है बाघ की गुफाएं जो हैं ये आपके मध्य प्रदेश में स्थित हैं। झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? आपको याद रखना है रांची। रांची जो है भाई झारखंड जो है, झारखंड में रांची नामक जो स्थान है ये आपके झारखंड के शिमला के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। भीमबेटका की गुफाओं की बात करें तो भीमबेटका की गुफाओं की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको याद रखना है ये आपके मध्य प्रदेश में स्थित है। क्या? भीमबेटका की गुफाएं जो हैं ये आपके कहां पर स्थित है? तो ये आपके मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। इसके अलावा शक्ति स्थल, शक्ति स्थल ये समाधि स्थल है भाई, आपको याद रखना है शक्ति स्थल इनमें से किस स्थान पर है? तो आपको याद रखना है ये दिल्ली में स्थित है। इसके अलावा डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी, ठीक है, डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी ये दोनों स्थान कहां पर हैं? ये आपको याद रखना है कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता में। जैसे अभी एक क्वेश्चन आया था भाई शक्ति स्थल पर, ऐसे कई सारे स्थल हैं जो किसी ना किसी महापुरुष के आ, समाधि स्थल से जुड़े हुए हैं, और मैंने एक वीडियो इसके ऊपर भी बनाया था जो महत्वपूर्ण स्थल थे या महत्वपूर्ण आपके समाधि स्थल थे उनके ऊपर भी मैंने आपका वीडियो बनाया है, तो आप उस वीडियो में जाकर इन चीजों को देख सकते हो। अगला क्वेश्चन यहां पर देखिएगा तो क्या है, कन्हेरी और कार्ले की गुफाएं, ठीक है, कन्हेरी और कार्ले की गुफाओं की अगर हम बात करें तो ये जो है ये आपके कहां पर स्थित है? ये आपके महाराष्ट्र राज्य में है। इसके अलावा विक्रम भाई साराभाई, विक्रम साराभाई है ना, अंतरिक्ष केंद्र, ये आपके त्रिवेंद्रम में स्थित है। कहां पर? त्रिवेंद्रम में स्थित है आपके विक्रम साराभाई। अगला है नंदी हिल्स, इनमें से किस शहर के निकट स्थित है, है ना। नंदी हिल्स की अगर हम बात करते हैं तो आपको याद रखना है ये आपके मैसूर के पास है। कहां पर? मैसूर के पास में है आपके नंदी हिल्स। निम्नलिखित में से किस शहर में जंतर मंतर का निर्माण सवाई जयसिंह के द्वारा नहीं किया गया? ठीक है, यहां पर आपको याद रखना है सब महाराजा राजा जो सवाई जयसिंह थे उनके द्वारा पांच स्थानों पर आपके जंतर मंतर का निर्माण कराया गया था, तो उनमें कौन कौन शामिल थे आपको ये आपको याद रखना है। तो आपको याद रखना है जयपुर, ठीक है, जयपुर, जयपुर के अलावा आपको याद रखना है उज्जैन।
जयपुर, जयपुर के अलावा आपको याद रखना है उज्जैन, इसके अलावा आपको याद रखना है मथुरा, ठीक है, मथुरा, इसके अलावा आपको याद रखना है वाराणसी और आपका दिल्ली। इन पांच स्थानों पर भैया इनके द्वारा वेधशालाओं का निर्माण कराया गया था, ये आपको याद रखना है। तो इसमें पटना शामिल नहीं होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी, ठीक है, इनमें से किस स्थान को पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के नाम से जाना जाता है? तो कोडाई कनाल, कोडाई कनाल नामक स्थान जो है उसे पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के नाम से जाना जाता है। अगला आपको क्वेश्चन यहां पर है, इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? भाई हवा महल, यही आपका सुमेलित नहीं है। हवा महल कहां पर है आपको याद रखना है, ये जयपुर में है। कहां पर है? जयपुर में। बाकी जामा मस्जिद दिल्ली में, चार मीनार हैदराबाद में, अकबर का मकबरा सिकंदरा में। ठीक है भाई, यहां पर देखिएगा ये आपके ऐतिहासिक महत्वपूर्ण स्थल है जो आपके एग्जाम में बारी बारी से पूछे आते रहते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ दोबारा आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।